देश की राष्टे राजधानी दिल्ली में उत्तर पूर्वी छेत्र में एक इलाका है दिलशाद गार्डन और वहाँ पर भाजपा के चुने हुए सांसत परवेश वर्मा ने आज से करीब दो दिन पहले एक निहायती भड़काऊ भाशर दिया वहाँ पर एकत्रत भीर से उन्होंने बोला कि अगर तुम उन लोगों को समझाना चाते हो और ठीक करना चाते हो तो उनका पूर्व भुशकार कर दो उनसे सबजी फल और तमाम अने चीज़ें मत खरीदो खुब नारे भी लगवाए एक और भाजपा के शिरोमणी है लोनी से विधायक है नंदकिशो और गुर्जर वो तो दो हाथ आगे चले गए उन्होंने तो ये तक कह जाला कि जब घाजियाबाद में सुवर कटता है वो सुवर कह रहे थे उस अखलाख को जिसकी लिंचिंग से हत्या कर दी गई थी तो पहला सवाल ये है कि दिल्ली पुलीस क्या कर रही है कौन से महुरत का इंतजार कर रही है इनके खिलाफ कारवाई करने के लिए क्योंकि अगर ये भड़काओ भाशन नफरती भाशन नहीं है तो नफरती भाशन और क्या होता है दूसरा कोट क्या कर रहे है क्यों नहीं संग्यान ले रहे है सब जगें ये स्पीचेज है क्या कोट अपनी ही बात को मानकर चुप बैठा हुआ है कि अगर नफरती भाशन भी हसके दिया जाए तो वो नफरती नहीं है अब तीसरे मुद्दे पर आ जाते हैं कि ऐसा ये लोग क्यों करते हैं क्योंकि परवेश वर्मा ने दिल्ली के दंगों के दौरान भी ऐसी कुछ आपत्ती जनक बाते कहीं थी और नन के शोर गुर्जर को तो सब ने देखा था कैसे किसान अंदोलन में हाथा पाई और मार पीट करने इनके गुंडे पहुँच गए थे और खुद भी पहुँच गए थे ऐसा ये लोग इसलिए करते हैं क्योंकि इनको लगता है कि भारतिय जनता पार्टी में ये सबसे प्रबल तरीका है सक्सेस्फुल होने का सफल होने का इन सबके आराद दे इन सबके रोल मॉडल अनुराक ठाकुर जैसे लोग है मंच से नारा लगवाओ गोली मारो डैश को और उसके बाद जाकर कैबिनेट मंतरी बन जाओ तो इन लोगों को लगता है ये सबसे शोर शॉट तरीका है सटीक ऐसे ही आगे बढ़ते जाना है अब बात आती है कि मोदी जी क्या आप चुप रहीएगा या कुछ कीजिएगा आपका सांसद खड़ा होके मंच से पूर भहिशकार की सुवर होने की गंदी गंदी बाते कर रहे हैं आप क्या कीजिएगा मूक तरशक ही बने रहीएगा पर मोदी जी पर कुछ और बोला जाए उससे पहले उनके छोटे भाई अरविंद केजरीवाल जी पर बोलना जरूर का नारा लगा केजरीवाल जी चुप दिल्ली में दंगे हुए केजरीवाल जी ने मौंधारा कर लिया और अब फिर से इस तरह का नफरती भाशा बोला गया और केजरीवाल जी चुप रहेंगे तो कब तक आप भाजपा के छोटे रीचार्ज की भूमिका आदा करते कभी तो हिम्मत जुटाइए कभी तो सास जुटाइए जिन लोगों ने आपको वोड़ दिया इस जनता के लिए कभी तो खड़े होकर बोलिए और फिर से मैं मोदी जी से एक बात कहना चाहती हूं जब विदेश्ची देशों ने आपके उपर प्रेशर बनाया था तो आप ने तुरंद बिना समय विर्थ किये नूपुर शर्मा को फ्रिंज एलमेंट कहकर निकाल बाहर फेका था दूद की मक्ही की तरे ये बात अब फिर से विदेशों में जा रही है विदेशी चानल विदेशी अख़वार इस पर फिर से लिखना शुरू कर रहे है जो सल्मान सब वहां काम करते हैं तो दिक्कत की बात ये है कि नफरत की आंधी में इतने मत बह जाईए इतने मत खो जाईए कि राशनल ठिंकिंग और जो राजधर्म है आपका वो आपको याद है राजधर्म याद है ना 2002 का पाट पढ़ाया गया था आपको इस देश में पून और विवस्था का पालन करवाना और देश वासियों की पूरता सुरक्षा करना आपका राजधर्म है आपकी नाक के नीचे आपका नफरती चिंटू बना सांसद भड़काव भाशण देता है और आपके मुह से एक शब नहीं फूरता है दुरभाग्य है इस देश का कि आप इस देश के प्रधान मंतरी है